Hello everyone, कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ कि आप सब ठीक ही होंगे। जैसा कि टाइटल पढ़ के आप लोगों को पता चली गया कि आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ मेरा ब्लाउज कलेक्शन। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं इस ब्लाउज से। तो आप लोगों ने इस ब्लाउज के बारे में मुझसे पता नहीं कितनी बार पूछा है। तो ये ब्लाउज है मेरा क्लब फैक्ट्री से। अगर आप लोगों ने अभी तक मेरा Club Factory haul नहीं देखा है तो देख लीजिएगा। ये था साढ़े छः सौ का, कुछ इस तरीके का ब्लाउज है। इसको मैंने फिट कराया हुआ है। इसमें मेरी साइज़ एस थी बट फिर भी मुझे नहीं आई थी, तो इसको मैंने फिर से फिट कराया। और पीछे कुछ इस तरीके से वर्क हुआ है। आप लोगों ने काफ़ी ज़्यादा बार मुझसे पूछा, जब से मैंने ब्लैक साड़ी पे मेकअप ट्यूटोरियल निकाला हुआ है तब से आप लोग पूछ रहे थे और बोल रहे थे दी प्लीज़ आप अपना ब्लाउज कलेक्शन दिखाइए। मैं हूँ मेरे ससुराल में, तो इसलिए आपको मेरा गेटअप ऐसा दिख रहा है। <laughs> ससुराल में संस्कारी बहू बन के रहना पड़ता है। सो फर्स्ट ब्लाउज़ मेरा ये है। मेरे पास जितने ब्लाउज़ हैं गाइस सभी पैडेड हैं, क्योंकि मुझे पैडेड ब्लाउज़ ही पहनना पसंद है। क्या है ना कि मैं लखनऊ में वहाँ पर ज़्यादा ब्लाउज़ नहीं पहनती हूँ और मैं, मैं ब्लाउज़ सिर्फ मेरे ससुराल में पहनती हूँ। जब मैं आने लगती हूँ तो ब्लाउज़ रख लो, आपको ब्लाउज़ वगैरह रखने की कोई ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि इसमें तो ऑलरेडी पैड लगा ही है, लगा ही है, तो इसलिए मैं पैडेड पैडेड ब्लाउज़ ही लेती हूँ। तो फर्स्ट ब्लाउज़ मेरी ये है। इसके बाद आप लोग इसके बारे में भी काफ़ी ज़्यादा पूछ रहे थे, तो ये भी मेरी क्लब फैक्ट्री से ही है। आपको बैकग्राउंड में चिड़ियों की चहचहाहट सुनाई दे रही होगी, अच्छा लगता है ना। तो ये भी मेरी क्लब फैक्ट्री से है और इसकी भी price I think seven hundred fifty rupees है, कुछ इस तरीके से है। और इस पर भी पैड आपको लगा मिल जाएगा। इसको भी मैंने फिट कराया हुआ है। और हाँ, क्लब फैक्ट्री के वीडियोस का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी, तो अगर आप चाहें, वैसे तो अभी मिलेगा नहीं <laughs> क्योंकि सारी जगहों पर ऑनलाइन सुविधाएं बंद हैं। आ, सबसे पहले मैं आप लोगों को मेरे ब्लैक कलर की जो ब्लाउज़ कलेक्शन है वही दिखा रही हूँ। इसके बाद एक ब्लैक कलर की मेरी ये ब्लाउज़ है। आप लोगों ने इस साड़ी को काफ़ी ज़्यादा सराहा था। जब मैं मेरे मायके गई थी मेला देखने अपनी जेठानी को लेके, तब मैं यही ब्लाउज़ पहन के गई थी। आप लोग काफ़ी ज़्यादा पूछ रहे थे और यही साड़ी भी थी। इस साड़ी को मैंने लिया था लखनऊ के अजय वस्त्रालय के यहाँ से, जो कि तड़ी खाना पे है। और इसको भी मैंने पैडेड ही सिलवाया है। पीछे कुछ इस तरीके की डिज़ाइन है। मेरे हर ब्लाउज़ में लटकन होता है, तो ये देखिए कुछ इस तरीके से डिज़ाइन है और डीप गला है। और पीछे से आप यहाँ पर हुक लगा हुआ है, तो आप कुछ इस तरीके से खोल सकते हो, बंद कर सकते हो। तो तीसरा ब्लाउज़ ये है। मैं यहाँ पर आप लोगों को सभी जितने भी मेरे पास ब्लाउज़ हैं वो सब नहीं दिखा रही हूँ। मैं यहाँ पर ज़्यादा साड़ियाँ नहीं लेके आई थी। मैं जितना ब्लाउज़ लेके आई हूँ मैं आप लोगों के साथ वही शेयर कर रही हूँ कि किस तरीके की मेरी ब्लाउज़ है, उनकी डिज़ाइन कैसी है और किस तरीके की साड़ी पे आपको कैसी ब्लाउज़ पहननी चाहिए। तो जैसा कि आपने इसे देखा, कॉटन के साड़ी पे, सिल्क की साड़ी पे अच्छे से चला जाएगा किसी भी कलर के साथ, क्योंकि इसमें गोल्ड है एंड ब्लैक है, तो इसे आप किसी भी साड़ी के साथ अच्छे से पहन सकते हैं। रेड कलर की भी साड़ी के साथ आप इसे पहन सकते हो, रेड कलर भी इसमें है। तो ये तो मेरा ऑल टाइम फेवरेट है। और इसको आप किसी भी तरीके से एज अ टॉप पहन सकते हो या फिर जब आप लहंगा पहन रहे हो तो उसके ऊपर ऐसे पहन सकते हो, लहंगा टॉप बना सकते हो। तो ये था। और ब्लैक कलर तो किसी पे भी चलता है, हमेशा ट्रेंड में भी रहता है। जल्दी मैं आप लोगों के साथ इस साड़ी पे भी मेकअप लुक निकालने वाली हूँ मतलब शेयर करने वाली हूँ आप लोगों के साथ। इसके बाद मैंने एक ऐसा ब्लाउज़ बनवाया हुआ है। इसकी साड़ी थी साढ़े छः सौ रुपये की सिंपल साड़ी, ब्लू कलर की आप लोगों ने देखा ही है। और इसको भी मैंने पैडेड पैडेड ही बनवाया है, ये देखिए। और एक ऐसा कलर है, गोल्ड में है, ब्लू में है, तो इसे आप ब्लैक कलर की साड़ी के साथ या किसी भी तरह तरीके की साड़ी के साथ पहन सकते हो। सिल्क सिल्क की साड़ी के साथ भी अच्छे से जाएगा, कॉटन की साड़ी के साथ भी अच्छे से जाएगा। और यहाँ मैंने साइड में चैन लगवाया हुआ है, तो किसी को पता भी नहीं चलेगा कि आपने स्टिच कराया हुआ, क्योंकि अगर आप हुक लगवाते हो या बटन लगवाते हो तो विजुअल होता है तो पता चलता है कि आपने आ, सिलवाया हुआ है। बट इसके साथ ऐसा कुछ भी नहीं है, कोई जान नहीं पाएगा, लगता है कि रेडीमेड है, रेडीमेड है, बट नहीं, हाँ, हकीकत तो आपको पता है कि इसको आपने स्टिच कराया हुआ है। मैं यहाँ पर आपको अपनी डिज़ाइंस भी दिखा रही हूँ, ब्लाउज़ की डिज़ाइंस। तो जितनी ब्लाउज़ है मेरी, उन सभी की डिज़ाइंस अलग है, सेम ब्लाउज़ सेम डिज़ाइन नहीं है मेरे पास कि हर एक ब्लाउज़ की डिज़ाइन सेम ही हो, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। इसके बाद इस साड़ी को आप लोगों ने काफ़ी ज़्यादा सराहा था। अभी जल्दी में मैंने पहना था, अभी नहीं पहना है कि पहना है, नहीं पहना है ना अभी, अभी नहीं पहना है। आ, जब मैं आई थिंक छः महीने पहले आई थी मम, आ, मेरी सासू मम्मी की बरखी में, तब मैंने पहना था बरसी में। उसके बाद मैंने नहीं पहना है। और इसमें भी मैंने साइड से चैन लगवाया हुआ है ताकि पता ना चले कि क्या कैसे है। तो यहाँ से मैंने साइड से चैन लगवाया हुआ है, ये देखिए। मेरे सभी ब्लाउज़ में साइड से चैन रहते हैं या फिर हुक रहता है तो पीछे कुछ डिज़ाइन बनी रहती है, तो यहाँ पर चैन है और कुछ इस तरीके की डिज़ाइन है, ये देखिए। और ये भी पैडेड ही है डिज़ाइन, आगे कुछ इस तरीके से है, पीछे कुछ इस तरीके से है। तो इसका गला ज़्यादा डीप नहीं है। तो ये था मेरा नेक्स्ट। इसके बाद आ, मैंने चौकोर गले का भी बनवाया हुआ है, कुछ इस तरीके का है। ये है मेरा मेरी ग्रे कलर की साड़ी, आप लोगों ने देखा ही है। इसका जो मेकअप लुक मैंने निकाला था आप लोगों ने काफ़ी ज़्यादा पसंद किया, उस पर भी डेढ़ लाख व्यूज़ आए हैं, ग्रे कलर की साड़ी पे है। तो उसका ब्लाउज़ ये है, ये भी पैडेड ब्लाउज़ है और इसको मैंने कुछ इस तरीके से स्टिच कराया हुआ है। यहाँ पर आप देख सकते हो पाइपिंग लगी हुई है और ये भी पैडेड ही है। बाजू काफ़ी छोटी सी है इसकी एंड आगे से गोल गला है, पीछे से चौकोर गला एंड पाइपिंग पीछे भी लगा हुआ है। और जैसा कि मैंने बताया मेरे सभी ब्लाउज़ में लटकन लगा रहता है, तो इसमें भी लटकन है, ये देखिए। तो ये थी मेरी नेक्स्ट। इसके बाद इस ब्लाउज़ के बारे में आप लोगों ने काफ़ी पूछा था, तो ये है मेरी बनारस बनारसी साड़ी का ब्लाउज़। इसमें भी पैड लगा हुआ है और इसमें भी साइड सॉरी नहीं साइड में पीछे हुक लगा हुआ है। पीछे कुछ इस तरीके का है, डीप गले का आप देख सकते हो। पीछे कुछ इस तरीके की डिजाइन बनी हुई है एंड हुक पीछे है यहाँ पर।
तो पता नहीं चलता है और ये काफ़ी अच्छा लगता है। अगर आप लोग भी बनवाना चाहते हैं तो बनवा सकते हैं। सिल्क की साड़ी है मेरी, बनारसी सिल्क। और इस साड़ी को मैंने पहना था मेरे भतीजे की छठी में और इस मेकअप लुक को भी आप लोगों ने काफ़ी ज़्यादा पसंद किया था। ये देखिए कुछ इस तरीके की है इसकी ब्लाउज, इसमें भी पैड लगा हुआ है। सभी मेरे जितने भी ब्लाउज है सभी पैडेड हैं। इसके बाद ये रहा मेरा ब्लाउज, एक ब्लैक कलर का है। इस पर दो तीन तीन चार कलर से वर्क हुआ है कुछ इस तरीके से। और इसकी साड़ी है सिर्फ साढ़े चार सौ रुपये की। और इसको भी मैंने Club Factory से मंगाया, ब्लाउज़ मैंने बनवा लिया। इस ब्लाउज़ को आप किसी भी तरीके की साड़ी के साथ अच्छे से पहन सकते हो। इस पर आपको बर्ड मिल जाएगी, देखिए बर्ड है, कुछ इस तरीके से बना हुआ है। एंड डिज़ाइन तो आप ही देख ही सकते हो, आगे से कुछ ऐसा है, पीछे से कुछ इस तरीके का है। इसमें पीछे यहाँ पर हुक लगा हुआ है, ये देखिए। तो एक दो ब्लाउज़ मेरे पास और हैं, उन सब की जो डिज़ाइन है सेम ही है, तो इसलिए मैं आपको नहीं दिखा रही हूँ। ये देखिए जैसा कि ये के ब्लाउज़ है मेरे पास, आगे से गोल गला है, पीछे से आ, मैं आपको दिखा दे रही हूँ कैसा है, एक मिनट। ये देखिए कुछ आगे से इस तरीके से है। ब्लाउज को भी मैंने एक मेकअप लुक में पहना हुआ है, आप लोगों ने काफ़ी ज़्यादा पसंद किया है। करवा चौथ मेकअप लुक है। और पीछे से कुछ इस तरीके की डिज़ाइन है इस ब्लाउज़ की, ये देखिए। और इसमें भी पीछे हुक लगा हुआ है। मेरे जितने भी ब्लाउज़ हैं काफ़ी डीप नेक में हैं, क्योंकि मुझे डीप नेक ब्लाउज़ पहनना पसंद है। इसके बाद एक ब्लाउज़ मेरा ये है चंदेरी साड़ी का, उसका है, तो ब्लाउज़ थोड़ा सा सिकुड़ा सिकुड़ा लग रहा है। इसमें भी आप देख सकते हो डीप गला है पीछे की तरफ, आगे की तरफ कुछ इस तरीके से है। एक ब्लाउज़ और है मेरा, मैं भी आपको दिखा रही हूँ। जो साड़ी आप लोग पूछ रहे थे दी इसका लिंक दीजिए, वाइट कलर में है, तो मैं भी आपको दे रही हूँ। वो ब्लाउज़ लाना मैं भूल गई हूँ, लाती हूँ फिर दिखाती हूँ। उसका भी गला काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। सो फ्रेंड्स ये रहा मेरा लास्ट ब्लाउज, कुछ इस तरीके की है इसकी डिज़ाइन, आगे पैड लगा हुआ है, पीछे यहाँ पर हुक, बाकी पूरा खुला है, सिर्फ एक डोरी लगी हुई है। और इस साड़ी को आप लोग काफ़ी ज़्यादा पसंद करते हो, मुझे भी काफ़ी ज़्यादा पसंद है। सो, ये था मेरा आज का वीडियो, कैसा लगा बताइएगा ज़रूर। I hope ये आप लोगों को पसंद आया होगा। सो, अब दीजिए इजाज़त, thank you so much for watching. And हाँ, प्लीज़ लाइक करके जाना, आपका एक हाँ एक लाइक हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा मायने रखता है। सो, अब मैं जा रही हूँ, लेट भी हो गया, अंधेरा हो गया, जा रही हूँ नीचे। Bye bye, lots of love guys.